देखते हैं। अब एक क्वेश्चन हम करेंगे, अभी हमने एक क्वेश्चन किया था 1.4। अब कुछ क्वेश्चंस ऐसे आपके बुक में आएँगे कि आपको डायरेक्ट नहीं रिवर्स करके कुछ आंसर निकालना पड़ेगा, यानी आपको डायरेक्टली वो ये दे देगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और पूछेगा परचेज बताओ, तो कैसे करना है। इसका बेस्ट तरीका ये है कि हम एक फॉर्मेट बना लेते हैं। फॉर्मेट बनाने के बाद जो जो आइटम है फिल कर देंगे। जैसे मैंने एक फॉर्मेट तैयार कर लिया और फॉर्मेट बनाने से हमें याद भी हो जाता है। ये, ये लो मैंने ये सारे पॉइंट्स लिख लिए। ये लो हमारे बुक में एक इलस्ट्रेशन नंबर 1 है, इसमें क्या कहता है, opening stock of raw material देता है आपको 10,000। Opening stock of raw material 10,000, तो मैंने यहां लिखा ओपनिंग स्टॉक रॉ मटेरियल 10,000, ये तो प्लस होना होता है, आप बस फिल करते जाओ आपको रिजल्ट मिल जाएगा। इसके बाद बोलता है क्लोजिंग स्टॉक रॉ मटेरियल, ठीक है भाई माइनस करते हैं, क्लोजिंग स्टॉक रॉ मटेरियल कितना आ गया 15,000। रॉ मटेरियल मतलब कच्चा माल, ठीक है। इसके बाद एक्सपेंस ऑन परचेज, परचेज पे एक्सपेंस यहीं पे आ जाएगा, direct expense. Expense on purchase दे रखा है आपको 5,000, चलो इसे डायरेक्ट यहां लिखते हैं 5,000। वेजेस दे रखा है आपको, <laughs> वेजेस दे रखा है 50,000। अब यहां पे डायरेक्ट वेजेस है तो मैं यहां लिख देता हूं डायरेक्ट वेजेस, और वो दे रखा है 50,000, ठीक है। एंड प्राइम कॉस्ट भी आपको दे दिया इसने 1 लाख, और बोलता है परचेज बताओ, क्या बताओ आप, रॉ मटेरियल परचेज। तो कैसे करें, बड़ा ही सिंपल, जब हम नीचे से ऊपर जाते हैं ना तो इस बात को ध्यान रखना, जो प्लस है उसको माइनस करेंगे, जो माइनस है उसको प्लस करेंगे। तो 1 लाख में 50 माइनस करेंगे ये, क्योंकि प्लस का आइटम है, तो कितने बचे 50, 50 में 5 माइनस करेंगे 45, 45 में 15 क्या करें प्लस करेंगे, 45 में 15 60, 60 में 10 माइनस करेंगे, ये लो परचेज आ गया। यही क्वेश्चन में आपको निकालना था, ठीक है। क्वेश्चन में क्या निकालना था आपने, रॉ मटेरियल कितना परचेज किया, आंसर निकल गया आपका कितना आ गया 50,000। और भी क्वेश्चन देखते हैं इस टाइप का, और देखते हैं क्वेश्चन नंबर, नोट कर लिया।